महाराश्य पुर्वग्रोव मंत्री अनिल देश्मुक ने फिरिक बार महाराश्य के उपमुख्यों मंत्री देविन रफर्णवीस पर प्रहा किया है उन्होंने कहा कि सचिन वाजिनी की आरूप ये देविन रफर्णवीस की नई चाल है आनिल देश्मुक ने कहा कि मैंने चार पाच दिन पहले ही देविन रफर्णवीस पर आरूप लगाया था जिससे तत्ती जनता के सामने आके कैसे देविन रफर्णवीस ने उट्टो ठाकरी और आधिति ठाकरी को जेल में डालने का प्रस्ताव रखा ये मैंने महराश्य की जनता के साम दिलाया है सचिन वाजे द्वारा लगाया के आरूप देविन रफर्णवीस की नई चाल है वंबे हाई कोट ने सचिन वाजे की बारे में कहा है कि वाजे एक अपराती है और हत्या की दो आरूपे में गिरवतार क्या क्या है और सचिन वाजे भरुसा करने लायक वेक्ती नहीं है सचिन वाजे की किसी भी बयान पर भरुसा नहीं क्या जा सकता देविन पर्णवेस्ट सजिन पाची की जरी आरूप लगा रहे है। आप अदित्य ठाकरी की पर आरूप करो ताकि दोनों भी जेल में जाना चाहिए। हाई कोट ने बुलाए कि सचीन वजे एक क्रिमिनल बैक्ग्राउंड का व्यक्ति है। गुनेगारी प्रवरुत्ति की इसकी पुरी पार्शमुब्री में बैक्राउंड है। दो खुन के इलजाम में उसको अरेस्ट किया गया है। आज भी हो जेल में हैं और ऐसे गुनेगारी प्रवरुत्ति की आदमी जिसकी बातों पे विश्वास नहीं किया जा सकता। इसके स्टेटमेंट पे विश्वास नहीं किया जा सकता। जिसके बार कोड खुद बोलती है। दो खुन के इलजाम में सचीन वजे जेल में है। और ऐसे ही इस इनसान को पकड़के बारती जनता बाट्री की जो पूरी टोली मेरे उपर आरूप लगा रही है। सचीन वजे ये देवेन फर्णिस जैसा जैसा बोलते वैसा वो बोल रहा है। क्याम रपस्तन राजकुमार बहुट के साथ अभिशेव पांसी की रिपोर्ट।